हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Chatkara Chatpat पर। आज मैं अपने किचन में बनाने वाली हूँ सहजन के फूलों की सब्जी। सहजन को झारखंड में मूंगा, सहजन, सुजीना, jhutti इत्यादि तरह तरह के नामों से जाना जाता है और इंग्लिश में सहजन को ड्रमस्टिक कहते हैं। तो आइए आज हम बनाते हैं सहजन के फूलों की सब्जी। इसके लिए हमें सबसे पहले लेना है सहजन के फूलों को। सहजन के फूल जो है वो डंठल के साथ ही आते हैं और ये देखिए ये ये कुछ फूल खिले हुए भी रहते हैं और कुछ फूलों की कलियां भी रहती हैं। और इन सभी फूल और कलियों को हमें डंठल से अलग कर लेना है। ये गोल गोल जो है ये भी कलियां हैं, इनसे भी सब्जी बनती है। ये सारे फूलों को और कलियों को इस तरीके के जो होंगे इन्हें हमें निकाल करके अलग थाली में रख लेना है और डंठल को अलग कर लेना है फूलों से। इस तरीके से हम सारे फूल और डंठल को अलग कर लेंगे। ये सब्जी जो है वो बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में और सहजन का फूल जो है वो बहुत ही लिमिट समय के लिए मार्केट में मिलता है।
इस तरीके से सारे फूलों को हमें अलग कर लेना है और जब सारे फूल अलग हो जाएंगे तब हमें इन फूलों को कुकर में डालकर आधा ग्लास पानी दे करके एक सीटी लगा लेना है। एक सीटी में ये पक कर के तैयार हो जाती है। एक सीटी से ज़्यादा इसे ना पकाएं, नहीं तो फिर ये ज़्यादा गल जाएगा तो अच्छा नहीं लगेगा। ये पूरा फूल छांट करके मैंने अलग कर लिया है और ये डंठल है, इसे क्या करना है, इसे अब फेंक देना है, इसका कोई काम नहीं है।
अब इन फूलों को कुकर में डाल करके हाफ ग्लास या हाफ ग्लास से भी थोड़ा कम पानी डाल करके हमें एक सीटी आने तक पकाना है। ये तैयार हो गया, एक सीटी में ये गल के तैयार हो जाती है पकने के लिए सब्जी। और इसमें मैंने यहाँ पे दो से तीन आलू बॉयल करके कट करके रखा हुआ है। और यहाँ पे लिया है मैंने मसाले में तेज़पत्ता और हाफ टी स्पून खड़ा ज़ीरा। उसके बाद लिया है मैंने हल्दी हाफ टी स्पून, नमक स्वाद अनुसार, धनिया पाउडर लिया है दो टीस्पून और ज़ीरा पाउडर वन टीस्पून, मिर्च पाउडर भी वन टीस्पून लिया है और गरम मसाला लिया है यहाँ मैंने हाफ टी स्पून से थोड़ा सा कम। मिर्च कम या बेसी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। अब यहाँ पर एक कढ़ाई गर्म किया है, कढ़ाई में एक चम्मच तेल डाल करके और अब हमें जो आलू हमने बॉयल करके कट करके रखा था उसे थोड़ा सा फ्राई कर लेना है। हल्का सा नमक डाला है और हल्का सा हल्दी डाल देना है।
और इसे दो से तीन मिनट के लिए फ्राई करना है। आप चाहें तो कच्चा आलू भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इसे फ्राई कर लेने से सब्जी का जो टेस्ट है वो ज़्यादा अच्छा आता है। ये आलू फ्राई हो चुका है। अब हम इसे कढ़ाई में से निकाल करके एक अलग प्लेट में रख लेंगे। इस तरीके से सब्जी बनने में लगभग पंद्रह से बीस मिनट का समय लग जाता है, लेकिन बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है और अलग तरह की सब्जी बनती है। अब यहाँ पे आलू निकालने के बाद दो से तीन चम्मच फिर से मैंने सरसों का तेल डाला है और यहाँ पे डालना है हमें खड़ा ज़ीरा और तेज़पत्ता। यहाँ पे लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। मेरे यहाँ पर तीखा ज़्यादा पसंद नहीं आता है सभी को, इसलिए मैंने लाल मिर्च नहीं डाला है। और यहाँ पर एक बड़े प्याज के छोटे पतले पतले टुकड़े कर लिए हैं मैंने और उसे अब इसमें डाल करके अच्छी तरह से ब्राउन होने तक फ्राई करना है। और इसी बीच में हमें क्या करना है, जो हमारा सहजन हमने पका के रखा है उसे उसके पानी को निचोड़ करके अलग कर लेना है। ध्यान देना है कि ज़्यादा पका मतलब ज़्यादा गर्म सहजन को हाथ से ना छुए, नहीं तो हाथ जल सकता है। इस तरीके से इसे निचोड़ करके इसके पानी को अलग कर लेना है। ये सारा सहजन का फूल जो है वो पानी से अलग हो चुका है। अब हमने यहाँ लिया है दो चम्मच लहसुन का पेस्ट और हाफ चम्मच अदरक का पेस्ट, यानी लगभग एक बड़ा लहसुन लिया था और छोटा सा टुकड़ा अदरक का लिया था मैंने। इसे अब हमें चलाते हुए भूनना है इस तरीके से। जब ये ब्राउनिश कलर का हो जाए या फिर तेल छोड़ने लगे तब इसमें हमें डालना है धनिया पाउडर दो टीस्पून लिया था मैंने, ज़ीरा पाउडर वन टीस्पून लिया था, मिर्च पाउडर लिया था वन टीस्पून और एक बड़ा टमाटर रेड कलर का कट करके इसमें डाल लेना है। और डालना है स्वाद के अनुसार नमक और हल्दी। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके हमें इसे अच्छी तरह से भूनना है, जिससे कि मसाले का जो कलर है और टेस्ट है वो दोनों ही बहुत ही अच्छा आने लगे। और मसाला भूनने के लिए थोड़ा थोड़ा पानी डालकर भूनना बहुत ही ज़रूरी होता है, जिससे कि मसाला जो है वो अच्छी तरह से भुन भी जाता है और उसका तेल भी रिलीज़ होने लगता है। इस तरीके से हमें मसाले को भूनना है और इसे भुनने का सबसे अच्छा तरीका ये है कि आप इसे थोड़ा सा पानी डाल करके चला लें और आंच को बिल्कुल कम करके ढक के एक से दो मिनट तक पकाएं। ये एक से दो मिनट हो चुका है और मसाला हमारा ये देखिए कितना अच्छा कलर का आ गया है, तेल भी रिलीज़ हो चुका है। इसका मतलब है कि मसाला अच्छी तरह से भून चुका है और महक तो अच्छा आने ही लगता है। ये मसाला तैयार है। अब हम इसमें डालेंगे सहजन का फूल जो हमने पका के रखा हुआ था। इसे आप थोड़ा थोड़ा करके डालें या फिर एक साथ ही डालें। इसे डाल के अब हम चलाएंगे और चलाते हुए इसे दो से तीन मिनट के लिए पकाएंगे, जिससे कि सहजन के फूल और मसाला एक दूसरे में अच्छी तरह से घुल मिल जाए। इस तरीके से इसे चलाना है और ध्यान देना है कि ये नीचे बिल्कुल ना लगे और ना जले। ये इस तरीके से चलाते हुए इसे इसमें जो भी पानी हल्का फुल्का बच जाता है उसे सुखा लेना है। ये लगभग भुन कर के तैयार हो चुका है और अब हम इसमें डालेंगे फ्राई किया हुआ आलू और इसे अब हम छोलनी या चमचे की सहायता से अच्छे से आलू को पटक पटक के फूल में मिला देंगे और फिर दो से तीन मिनट के लिए इसे चलाते हुए भुनेंगे। इस तरीके से। अगर आपको सूखी सब्जी पसंद हो तो यहीं पर धनिया पत्ता छिड़क करके इसे खाने के लिए निकाल लें और अगर थोड़ा सा ग्रेवी वाला सब्जी चाहिए तो इसमें थोड़ा सा हमें पानी डालना होगा। वैसे ये सब्जी बहुत ज़्यादा ग्रेवी वाली या रस वाली नहीं बनती है, इसे हल्का सूखा ही रखना पड़ता है। यहाँ पर अब गर्म मसाला डाल देना है क्योंकि सब्जी जो है वो पक कर के तैयार हो चुकी है। मुझे थोड़ा ग्रेवी चाहिए इसलिए थोड़ा सा मैं यहाँ पर पानी ऐड कर रही हूँ।
इस तरीके से मिला करके और इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करूँगी मैं। ये थोड़ा सा पानी और डाल दिया। इतना ग्रेवी ठीक लगता है, अगर आप चाहें तो इतना ग्रेवी रखें या फिर इसे बिल्कुल सूखा रखें। बहुत ही टेस्टी लगती है और सेहत के हिसाब से भी बहुत हेल्दी होती है ये सब्जी, क्योंकि ये सीजनेबल सब्जी है, एक ख़ास सीजन में मिलती है। तैयार है सहजन के फूलों की सब्जी। ये देखिए कितनी टेस्टी सब्जी लग रही है। वाओ, ये चपाती और चावल दोनों के साथ ही बहुत टेस्टी लगती है खाने में। तो इसे आप अपने घर में ज़रूर बनाएं, ट्राई करें और कैसी बनी ये ज़रूर मुझे बताएं। और अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ या फिर कहें नई रेसिपी के साथ। Take care, bye bye.